एक गांव में सोनू नाम का एक छोटा लड़का रहता था। सोनू बहुत गरीब था, लेकिन उसका दिल बहुत बड़ा था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने की कोशिश करता था, चाहे उसके पास खुद के लिए कुछ भी न हो। एक दिन सोनू अपने रास्ते से स्कूल जा रहा था। रास्ते में उसे एक बूढ़ी औरत मिली, जो एक भारी बंडल उठाने की कोशिश कर रही थी। बूढ़ी औरत कमजोर थी और बंडल उसके लिए बहुत भारी था। सोनू ने तुरंत अपनी किताबें नीचे रख दी और बूढ़ी औरत की मदद करने के लिए आगे बढ़ा। दादी, मैं आपकी मदद कर दूं? सोनू ने पूछा। बूढ़ी औरत ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, तुम बहुत अच्छे हो। ये बंडल बहुत भारी है, लेकिन अगर तुम मेरी मदद कर सको तो मैं बहुत आभारी रहूंगी। सोनू ने बिना समय गंवाए बंडल उठा लिया और बूढ़ी औरत के साथ चलने लगा। रास्ते में उन्होंने एक दूसरे से बातें की और बूढ़ी औरत ने सोनू को अपनी जिंदगी की कहानियां सुनाई। सोनू ने ध्यान से सुना और उससे बहुत कुछ सीखा। जब वे बूढ़ी औरत के घर पहुंचे तो उसने सोनू को धन्यवाद दिया और कहा, बेटा, तुम्हारी मदद के बिना मैं ये काम नहीं कर पाती। तुमने आज मेरी बहुत बड़ी मदद की है। सोनू ने मुस्कुराते हुए कहा, दादी, ये तो मेरा फर्ज था। हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। बूढ़ी औरत ने सोनू को आशीर्वाद दिया और एक छोटा सा मिठाई का डिब्बा दिया। सोनू ने वह मिठाई अपने दोस्तों के साथ बांट दी और खुशी खुशी घर लौट आया। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि छोटी छोटी मददें भी दूसरों के जीवन में बड़ा अंतर ला सकती हैं। हमें हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहना चाहिए, चाहे वह मदद कितनी ही छोटी क्यों न हो। सच्ची खुशी और संतोष उन्हीं लोगों को मिलता है जो दूसरों की भलाई के लिए काम करते हैं।